कहानी की शुरुआत में हमें दक्षिण अफ्रीका के एक काल्पनिक देश वाडिया को दिखाया जाता है, जहां पर एक बच्चे का जन्म होता है। लेकिन जन्म देते ही उस बच्चे की मां को तकिया लपेटकर मार दिया जाता है, क्योंकि वो बच्चा दाढ़ी लेकर पैदा हुआ था। जालिम तानाशाह उम्र अलादीन का इकलौता वारिस जनरल अलादीन को सात साल की उम्र में ही यानी दूध छोड़ने के साथ साथ ही राजगद्दी हासिल हो गया था, क्योंकि उसके पिता की फिरकी लेते लेते ही निधन हो गया था। अब धीरे धीरे वो बड़ा होता है और वो अपने सिक्योरिटी में तीस पटाखे लड़कियों को गार्ड के तौर पर रखता है, जिसमें कुछ पैरों से, कुछ हाथों से और कुछ अपनी चूचियों से ईंट तोड़ती थी। उसकी लोहे की चूचियां इतनी मजबूत थी कि उसे मारने पर लकड़ियां भी टूट जाती थी। इधर अलादीन का एक इंटरव्यू लिया जाता है, जिसमें शो के होस्ट उससे पूछते हैं, क्या आपके पास न्यूक्लियर वेपन है?
सॉरी, मुझे कुछ सुनाई नहीं दे रहा।
क्या आपके पास न्यूक्लियर वेपन है?
नहीं नहीं, मुझे कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा, थोड़ा थोड़ा आ रहा है।
चलिए मैं कोई दूसरा सवाल पूछता हूँ।
हाँ, अब सुनाई दे रहा है।
आगे हम देखते हैं सनकी और बेहिसाब पैसा होने की वजह से वो अपने देश वाडिया में ओलंपिक गेम का आयोजन करता है, जिसमें वो भी हिस्सा लेता है और पूरी ईमानदार तरीके से बेईमानी करके चौदह गोल्ड मेडल जीत लेता है। इसके बाद एक दिन वो अपनी उंगली खड़ा करके अपने प्रजा से मिलने के लिए जाता है।
वहाँ पर वो कहता है, वाडिया के प्रजा, आज मैं आपके सामने मिलने के लिए आया हूँ, ये बताने के लिए कि दुनिया घुटने टेकेगी हमारे सामने। हम दो महीने के अंदर न्यूक्लियर वेपन बना रहे हैं, लेकिन सिर्फ शांति और ईमानदारी के लिए है।
जो कहते ही उसके मुंह से हंसी छूट जाती है, यानी वो झूठ कह रहा है और न्यूक्लियर वेपन को मिलते ही वो दूसरे देश के ऊपर हमला करेगा। इसके बाद वो अपनी मेडलों से भरा हुआ स्कूल ड्रेस पहनकर अपने रिसर्च तबीले में पहुंचता है। चाचा तैमूर उसके पास आकर उसके कांख में चुम्मी देता है और हमें पता चलता है कि अलादीन को ऐसे ही स्वागत किया जाता है।
वो कहता है, मुझे मेरा परमाणु हथियार दिखाओ, जल्दी करो जल्दी करो।
अंदर जाकर वो देखता है कि उसका न्यूक्लियर हथियार उसके दिमाग की तरह ही छोटा था।
क्या ये हमारे इस महान देश का परमाणु रॉकेट है? इससे बड़ा तो मेरा हथियार है। मेरे सभी दोस्तों के पास बड़े बड़े हथियार है और हमारे पास सिर्फ इतना चिंदी सा रॉकेट है।
जो कहकर वो अपने रिसर्च तबीले का हेड नदाल को बुलाने के लिए कहता है। हम देखते हैं उसके रिसर्च सेंटर में कई सारे भैंसों को भी नौकरी पर रखा हुआ था। रिसर्च के हेड कहते हैं, माफ कीजिएगा सुप्रीम लीडर, आपने तो नदाल को मरवा दिया था।
लेकिन मैंने ऐसा क्यों किया?
जो कहते ही कहानी दो साल पीछे चली जाती है। हम देखते हैं अलादीन को जो अपने चचा तैमूर की उंगली पकड़कर रिसर्च सेंटर में आता है। वहाँ पर नदाल उनसे कहता है, सुप्रीम लीडर देखिए ये हमारा न्यूक्लियर वेपन बन चुका है।
लेकिन ये तो ऊपर से बहुत गोल है, इसे तो नुकीला होना चाहिए था। गोल डरावना नहीं लगता, नुकीला डरावना होता है और इसे देखकर तो दुश्मन हंसने लगेंगे, वो सोचेंगे कि किसी रोबोट का सामान उनकी तरफ उड़कर आ रहा है।
आह, नहीं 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 सुप्रीम लीडर, रॉकेट का शेप ऐसा ही होता है। आपने शायद कोई कार्टून फिल्म में वैसा रॉकेट देखा होगा। जिसके बाद अलादीन अपने साथियों को एक इशारा करता है जो कि वो किसी को मरवाने के लिए करता है, यानी वो नदाल को मरवा देता है।
इधर साइंटिस्ट उसे इस बात को याद दिला देता है, जिस वजह से वो उसे भी मरवा देता है। बाहर चचा तैमूर उससे कहते हैं, अलादीन, हमें यूएनओ को बता देना चाहिए कि हमारे पास सुतली बम और पटाखे लड़कियों के अलावा कोई भी न्यूक्लियर बम नहीं है। इससे वो लोग हमारे ऊपर से सारे बंदिशों को हटा देंगे, जिससे हम हमारे ऑयल राइट्स को पूरे दुनिया में बेचकर अंधाधुन पैसे कमा सकते हैं। अलादीन कहता है,
मेरे पिता ने मरते वक्त मुझसे वादा लिया था कि मैं जैसे वादिया के ऑयल को बेचकर अंधाधुन पैसे ना कमाऊं, इसलिए उन्होंने आपके जगह पर मुझे राजा बनाया, जबकि कुर्सी के असली हकदार आप थे, लेकिन इससे आपको मिर्ची नहीं लगी।
जिसके बाद वो जब महल वापस आता है तभी एक सफेद लुंगी पहना हुआ आदमी तेरी माँ की आंख कहकर उसे गोली मार देता है और वो वहीं पर ही लुढ़क जाता है। आगे हमें पता चलता है कि वो अलादीन नहीं बल्कि उसका हमशक्ल था, जिसको वो हमेशा ही अपनी जगह पर गोली खाने के लिए रखता है। वो चचा तैमूर से कहता है,
अब हमें दूसरा हमशक्ल ढूंढना होगा क्योंकि इसकी वैलिडिटी एक्सपायर हो चुकी है।
जिसके बाद वो उस डेड बॉडी के पास जाकर कहता है,
मेरे आंखों में देखा जब मैं बात करता हूँ, मैं वो लौंडा नहीं हूँ जो तेरे साथ पढ़ता हूँ।
जो कहने के बाद भी जब वो डेड बॉडी कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देता तभी वो उस लाश को भी मरवा देता है। उसके जाते ही चचा तैमूर एक आदमी को कॉल करके कहता है, हमने गलत आदमी को मरवा दिया है और अलादीन अभी भी जिंदा है, इसीलिए हमें कोई दूसरा प्लान बनाना होगा। आगे हम एक झांटों के पुजारी बकरीबाज को देखते हैं, जो कि दिखने में बिल्कुल अलादीन की तरह ही था और उसका दिमाग भी अलादीन की तरह ही स्लो मोशन में चलता था, इसीलिए उसे उठाकर अलादीन के पास लाया जाता है। अलादीन कहता है,
आप सबको लगता है कि ये मेरी तरह दिखता है?
इधर वो बकरीबाज कहता है,
आपका तबीला बहुत आलीशान है, लेकिन आप बकरियों को चराते कहाँ पर है?
दरअसल उस बकरीबाज को ये राजमहल कोई आलीशान तबीला लग रहा था, क्योंकि मैंने तो कहा ही था कि इसके दिमाग को सन 1800 के बाद कोई भी अपडेट नहीं मिला। अलादीन कहता है,
चचा ये तो मेरी तरह ही पूरी इडियट है, ये कैसे मेरा काम संभाल पाएगा?
चचा तैमूर कहते हैं, मैं आपको याद दिला दूं, उसका काम सिर्फ सर पर गोली खाना है।
ठीक है, तो फिर अच्छे से इसे काम सिखा देना।
खैर उस रात अलादीन हॉलीवुड की एक मशहूर एक्ट्रेस मेगन फॉक्स के साथ बिस्तर गर्म करता है और काम हो जाने के बाद उसके साथ एक तस्वीर लेकर अपने दीवार पर चिपकाने के लिए जाता है। हम उसकी कलेक्शन को देखते हैं, जिसमें हॉलीवुड की बड़े बड़े एक्ट्रेस से लेकर एक्टर के पीछे भी उसने दर्ज करके रखा था। खैर अगले ही दिन जब वो वीडियो गेम खेल रहा था तभी चचा तैमूर उसके पास आकर कहते हैं, अलादीन यूएनओ ने तुम्हें अमेरिका में न्यूक्लियर मीटिंग में बुलाया है, वरना वो लोग वाडिया में हमला कर देंगे। जिसको सुनने के बाद अलादीन अमेरिका जाने का फैसला करता है। हम देखते हैं कि वो ऊँट की सवारी करते हुए मुंह उठाकर अमेरिका पहुंच जाता है और अपने हाथों को लहराने लगता है, जबकि वहां पर सभी लोग उसकी जय जयकार करने के लिए नहीं बल्कि उसके खिलाफ नारा लगाने के लिए वहां पर आए थे। आगे वो अपने आलीशान फाइव स्टार होटल में पहुंचता है, जहां पर रात को वो जब आराम फरमा रहा था तभी एक आदमी आकर उसे अगवा कर लेता है। वो आदमी उसे अपने गोडाउन में ले जाकर उसके सामने अपने तामझामों की पेटियों को खोल देता है, जिसके जरिए वो उसकी नसबंदी करने वाला है।
अलादीन कहता है, यह क्या है? मैं जानता हूँ तुम मुझे टॉर्चर करने वाले हो, लेकिन मेरे टट्टे इससे भी ज्यादा बड़े हैं।
इधर वो आदमी अलादीन को वो मशीन दिखाता है जिससे वो उसकी गोटे को कुचल देगा, लेकिन अलादीन उस मशीन की भी मजाक उड़ाता है, जिससे वो आदमी गुस्सा होकर अलादीन की दाढ़ी काट देता है।
आगे वो उसकी दाढ़ी को जलाने लगता है, लेकिन इसी चक्कर में उसके शरीर में आग लग जाती है और मौके का फ़ायदा उठाकर अलादीन चड्डी और बनियान पहनकर ही वहाँ से निकल लेता है। रास्ते में वो एक कूड़े वाले आदमी को नंगा करके उसका कपड़ा पहन लेता है और भाषण देने के लिए मुँह उठाकर यूएनओ के मीटिंग में पहुँच जाता है।
हेलो, मैं एडमिरल जनरल अलाउद्दीन हूँ और मैं स्पीच देने के लिए यहाँ पर आया हूँ।
ऑफिसर कहते हैं, चल निकल यहाँ से आतामाजी सटकली। तभी वहाँ से होकर चाचा तैमूर उस डुप्लीकेट अलादीन को लेकर यूएनओ के मीटिंग में पहुँचता है, जिसको देखकर अलादीन समझ जाता है कि चाचा तैमूर ने उसका काट लिया है और वो तो एक आस्तीन का सांप है जिसको वो इतने दिनों से दूध पिलाकर पाल रहा था। इधर यूएनओ की मीटिंग में चचा तैमूर उस बकरी चोर को एक भाषण देने के लिए स्पीच देता है, जिसको लेकर वो मुँह उठाकर स्टेज पहुँच जाता है। लेकिन इससे पहले कि वो कुछ कहता उसे ज़ोर का आता है, इसीलिए वो वहाँ पर मौजूद एक जग में पूरा का पूरा मुँह देता है। अब क्योंकि उसके सर में दिमाग की भारी कमी थी, इसीलिए वो उसी पेशाब से अपना प्यास बुझाता है और बाकियों को भी अपना मुँह पिलाता है। खैर, मीटिंग में वो कहता है,
वाडिया में अब से टट्टों का राज नहीं चलेगा और अगले पाँच दिन के अंदर वाडिया में तानाशाही को खत्म करके वहाँ पर डेमोक्रेसी लाया जाएगा।
दूसरी तरफ़ अलादीन ये सब कुछ सुनकर बौखला जाता है और दीवार को फांद कर अंदर जाने की कोशिश करता है, लेकिन सिक्योरिटी गार्ड उसे अच्छी तरीके से पानी से नहला देते हैं। तभी वहाँ पर एक लड़की आकर उसे बचाकर अपने साथ लेकर जाती है। रास्ते में वो कहती है, मेरा नाम जोई है और मैं तुम्हारी हिम्मत को देखा, वैसे तुम्हारा नाम क्या है? अलादीन सोचता है कि वो अगर इसे अपना असली नाम बताया तो ये साली विश्वास नहीं करेगी, इसीलिए वो अपना नाम पास में ही मौजूद एक बर्गर को देखकर एलिसन बर्गर बताता है। तभी स्कूटी एक स्पीड ब्रेकर से होकर गुजरता है, जिस वजह से अलादीन उसके संतरे को पकड़ लेता है। जोई कहती है, क्या तुम प्लीज़ अपने हाथों को मेरे ब्रश से हटाओगे?
ये ब्रस्ट है, मुझे तो लगा चेस्ट है।
जिसके बाद जोई उसे अपने परचून की दुकान पर लेकर आती है। वहाँ पर बाथरूम में अलादीन को लड़कियों की कुछ गंदी कच्छी और कपड़े मिलता है, जिसको वो पहन लेता है। जोई कहती है, आज से तुम यहीं पर ही काम करोगे। जिसमें अलादीन कहता है,
तुम बहुत बकाते हो, क्या तुम असॉल्ट राइफल बेचते हो?
जोई अपनी हाथ उठाकर कहती है, यहाँ पर भिंडी और कांदे के अलावा कुछ भी नहीं मिलेगा। तभी अलादीन उसके कांके बाल को देख लेता है और कहता है,
यहाँ पर इतना ज़्यादा है तो फिर नीचे कितना ज़्यादा होगा?
जो कहकर वो वहाँ से चला जाता है। इधर चाचा तैमूर उस बकरी चोर के पास कुछ लड़कियों को लेकर आता है और उन्हें उसके पास छोड़कर दरवाज़ा लगा देता है। अब वो लड़कियाँ एक एक करके उसके सामने अपने कपड़े उतारने लगती है। वो बकरी चोर कहता है,
मोहतरमा, आप लोगों का बेल्ट गिर गया।
जिसके बाद वो सभी लड़कियाँ उसके साथ ज़बरदस्ती करने लगती है, जो कि मैं आपको नहीं दिखा सकता और अगर दिखा भी दिया तो शायद यूट्यूब बुरा मान जाए। खैर इधर आवाज़ सुनकर चचा तैमूर वापस आते हैं और वो बकरी चोर
कहता है, ये लोग मेरा दूध निकालना चाहते हैं।
ये लोग बस तुम्हें खुश कर रहे हैं, जो कहकर चाचा उन लड़कियों की तरफ़ इशारा करता है और वो लड़कियाँ एक दूसरे के ऊपर लिपट पड़ती है।
इधर वो बकरी चोर इतना बुड़बक था कि वो तो चचा के साथ ही शुरू हो जाता है। बाहर असली अलादीन पुलिस से कहता है,
उस होटल में अस्सी कमरे हैं और मैं जनरल अलादीन हूँ।
पुलिस कहते हैं, क्या तुम्हारे पास कोई प्रूफ है?
लेकिन वो रूम मेरे नाम पर है और मैंने इंटरनेट का भी पैसा दिया।
आगे वो एक एप्पल के स्टोर पर नदाल को देखता है, जिसको उसने दो साल पहले ही मरवा दिया था। वो उसके पीछे पीछे एक बार में पहुँच जाता है, जहाँ पर उन्हीं लोगों की एंट्री थी जो लोग अलादीन से नफरत करते थे। और ये लोग वही लोग हैं जिनको अलादीन ने मरवाने का हुक्म दिया था। यहाँ पर एक आदमी अलादीन को पहचान लेता है और उसे मारने के लिए जाता है, लेकिन तभी वहाँ पर नदाल आकर कहता है, अरे ये तो मेरा लंगोटिया कजन है, जो कहकर वो उसे बचा लेता है। अलादीन उससे कहता
है, चचा ने मेरे साथ धोखा किया है और उस बकरी चोर को मेरी जगह पर सत्ता दे दिया है। मुझे मेरी गद्दी वापस चाहिए और इसके लिए मैं तुम्हें सौ लड़कियों की कच्छी उतारने दूंगा और हमारे न्यूक्लियर तबीले का इंचार्ज भी बनाऊंगा।
जिस वजह से नदाल भी उसकी मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। आगे हम उस बकरी चोर को देखते हैं जो कि अपने साथ एक बकरी लेकर ही अपने फाइव स्टार होटल में पहुंचता है। इधर अलादीन और नदाल भी उसे ये सब कुछ करते हुए देख रहा था। तभी अलादीन जोई को देखता है जो कि उसी फाइव स्टार होटल में कैटरिंग का ऑर्डर लेने के लिए आई थी। अलादीन उसको देखकर छुप जाता है क्योंकि उसने जो कपड़े पहना हुआ था वो दरअसल उसी की थी। यहाँ पर नदाल जब उससे पूछता है तभी वो कहता है,
उसके साथ मेरा लफड़ा है, इसलिए मैं उसे अपना मुंह नहीं दिखा सकता।
जिसके बाद नदाल उसे एक आइडिया देता है, देखो अगर तुम उसके लिए काम करते हो तो तुम्हें होटल के अंदर जाने का पास मिल जाएगा, जिसके बाद तुम उस बकरी चोर के जगह पर यूएनओ के मीटिंग में पहुंच जाना। अलादीन भी ठीक वैसा ही करता है और अगले ही दिन वो मुंह उठाकर उसके दुकान पर काम करने के लिए पहुंच जाता है। एक आदमी कहता है, मुझे एक ऐसी चीज दो जो दिखने में कड़क और खाने में टेस्टी हो, जिसमें अलादीन उसे एक जोर का चाटा खिलाता है। आगे वो कचरे के जगह पर पूरा का पूरा डस्टबिन ही सड़क पर दे फेंकता है। इसी बीच एक बच्चा जब दुकान के सामानों को तहस नहस कर रहा था तभी वो उसके पिछुंडे पर लात मारता है और उसे सबक सिखाता है। अब उसको इतनी ईमानदारी से काम करते हुए देखकर जोई धीरे धीरे उसके प्यार में दीवानी हो जाती है। लेकिन एक रात जब वो दोनों एक दूसरे के साथ बात करते हैं तभी अलादीन गलती से उसे अपनी सच्चाई बता देता है, जिसको सुनकर जोई उसके ऊपर नाराज हो जाती है और कहती है,
तुम सिर्फ मेरा इस्तेमाल कर रहे थे उस होटल में जाने के लिए, हाँ? नहीं, मैं तुम्हारी तरफ आकर्षित हूँ और मैं तुम्हारे साथ सोना चाहता हूँ।
जिसको सुनने के बाद भी जोई नहीं मानती और वो उसके साथ ब्रेकअप कर लेती है। आगे अलादीन हावड़ा ब्रिज से कूदकर आत्महत्या करने की कोशिश करता है, तभी नदाल वहां पर पहुंच जाता है और उसे बचा लेता है। अलादीन कहता है,
मैं जानता हूँ कि मैं बाहर से नामुराद हूँ, लेकिन अंदर से मैं मखरूम की तरह हूँ, बाहर से सख्त और कड़क और अंदर से नरम और हुदेदार।
जिसमें नदाल कहता है, तुम एक मशरूम की तरह नहीं हो, तुम एक प्याज की तरह हो, जिसके बाहर की सतह लुच्चड़ की तरह है और जब तुम उसे छील डालते हो तो उसके अंदर और दस लुच्चड़ तय होते हैं। खैर यहाँ पर नदाल उसे उसकी जन्म का मकसद बताकर उसे आत्महत्या करने से बचा लेता है। अगले ही दिन नदाल उसे लेकर होटल के पास के बिल्डिंग में पहुंच जाता है, जहां पर वो बकरी चोर ठहरा हुआ था। वो एक रस्सी की मदद से लटक कर उसके रूम तक पहुंच जाता है और वहां पर पहुंच।
कर उसे पता चलता है कि उस बकरी चोर को वहाँ पर क्या कुछ चल रहा है इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है। खैर आगे वो चचा की उंगली पकड़कर यूएनओ की मीटिंग में पहुंच जाता है और सभी के सामने चचा की सच्चाई बता देता है कि चचा तैमूर उसे मारने की कोशिश किया है, जिस वजह से चचा तैमूर को अरेस्ट कर लिया जाता है। इधर अलादीन कहता है,
वाडिया में हमेशा तानाशाही शासन कायम रहेगा।
तभी वो जोई को देखता है जो कि अपनी मुंडी हिला रही थी, यानी वो वाडिया में तानाशाही शासन को खत्म करके सरकार के शासन को लाना चाहती है, जिस वजह से अलादीन भी वाडिया में तानाशाही को खत्म करके वहां पर चुनावी सरकार स्थापित करने का वादा करता है। आगे हम देखते हैं कि वाडिया में चुनाव किया जाता है, जिसमें अलादीन सभी को डरा धमका कर 98.8% में चुनाव जीतकर वहां का प्रेसिडेंट बन जाता है, जिसके बाद वो जोई के साथ शादी कर लेता है। और दोस्तों इसी के साथ ही इस मूवी की कहानी समाप्त हो जाती है।